गुरुवार शुक्रवार की दर्मियानी राथ हुए एक सड़क हाथसे में राजनांद गाउं जिले के खेरागड का एक परिवास जिन्दा चल गया यह दुखध हाथसा तेजर अफ्तार कार के पुलिया से टकराने के चलते हुआ इसके बाद कार में आग लग गई जिसे पत अब तक सब समाप्त हो चुका था खेरागड के गोल बाजार निवासी सुभाज कोचर अपनी पतनी शांती कोचर और तीन बेटियों भावना वृद्धी और पुजा कोचर के साथ शादी समारों में शामिल होने के लिए गय हुए थे वहाँ से सभी देरात करीब दो बजे आल्टो कार में लोट रहे थे लेकिन रास्ते में खेरागड रोट पर ठेलका डी छेतर में ग्राम सिंगारपूर के पास कार में अचानक आग लग गई इसके चलते किसी को संभलने तक का मौका नहीं मिला किसी ग्रामीन ने पुलिस को सूजना दी तो ठेलका दी थाना पुलिस के साथ ही S.D.O.P. खेरागड भी मौके पर पहुँचे कार में अंदर फसे लोगों को बाहर निकाला गया लेकिन तब तक उनकी मौत हो चुकी थी पुलिस ने पांथ लोगों के शवो को पोस्ट माटम के लिए भीजवा दिया है प्राथमिक जाज में ऐसा लगता है कि पुलिया से तेज रफतार कार टकराने के बाद पलट गई जिससे उसमें आग लग गई फिलहाल पुलिस हादसे की जांच कर रही है आज सुबा से फोरंसिक टीम मौके पर पहुचकर जांच में जुटी हुई है सुभास कोचर खेरागड के बड़े व्यापारी थे यहां उनका सैकिल का बड़ा शोरूम है उनकी तीनों बेटियों की उम्र 20 से 25 साल की बीच की बताई जा रही है टककर के बाद कार बुरी तरह से छटी ग्रस्थ हो गए जिसके बाद उसमें आग लग गई हैरागर निवासी सुबा संद कोचर जी अपने परवार के शांथ बालोद में साजी समारो के लिए चल गए थे जो वहाँ नेट में वहाँ से वापस अपनी पर दिए है कि इस दवरान के लिए थाना चत्का अंत्रगत तिंगारपूर और गोपालपूर गाउं है वहाँ पे में रोट में है उनकी गाड़ी एक्सिगेंट हुआ है और बुपूल की डिवाइडर है वहाँ से टकरा के कशी रिन होने पाच्छा फाग लगे जिसमें उनकी सभी प्रदस्यफ जिसमें पांच लोग से खरिवार के उनकी नाके पे जलकर बड़ेत हो गई तरस समय पुलिस पाट्टी सुजना के अधार पर वहाँ पर पहुंची थी और आग को वहाँ पर बुझाया गया है इस घटना के बाद से खेरागर में शोक की लहर व्याप्त है Grand Asian News के लिए शाहिन खान की रिपोर्ट